आज हम लोग पढ़ने वाले NCBC क्लास 10 से हिंदी बीच चप्टर 4 से मनिस जयता इसके रचनाकार है मैथली सरंगुप्त यह आपको असपर्स भावदो पाठी पुस्तक में मिल जाएगी तो चलिए सुरुआत करते हैं सुरुआत करने से पहले आपको बता दें किसी भी परकार कि क्यारी के लिए आप हमसे जूर सकते हैं टेलेग्राम फेस्बूक और इंस्टाग्राम से चलिए देख लेते हैं तो कविता पढ़ने से पहले हम लोग क्या करेंगे कभी परिचे के बाले में देख लेते हैं तो मैथली सरंगुप्त का जनम 1886 इस्विय में जहासी चिरग और बिसुद्ध खड़ी बोली का परियोग मिल जाएगा देखने को इसके अलावा इनकी कुछ विशेश रचनाये हैं जैसे यसोध्रा साकेत जैद्रत बद तो ये कुछ विशेश रचनाये हैं इसके अलावा भी बहुत सारी रचनाये हैं जो मैथली सरंगुप्त ने जाएगी इसमें भारत भारती रचना आपको स्वतंतरता संग्राम की याद दिलाएगी तो स्वतंतरता संग्राम में इनके बहुत ही विसेश रचना के लिए गांधी जी ने क्या किये थे इन्हें राश्रुपवी की उपाधी परदान किये थे और साहित में इनके योगदान के लिए भारत सरकार द्वारापदों भोशन भी मिल चुका है मैथली सरनगुप्त खरी बोली के विकास में अपना विसेश योगदान दिये थे तो इनहीं सभी रचनाओं के लिए मैथली सरनगुप्त को पुरा देश जो है वह राश्वकवी के रूप में जानते हैं तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले आपको बता दे कि इस रचना के माध्यम से जो कभी हैं वो क्या बताने के प्रियस कर रहा है मनुष्य एक बुद्धिमान प्रानी है लेकिन कुछ चीज ऐसी है जो मनुष्य को एक चानवर से अलग बनाती है वह क्या है वह है मनुष्यता आपके अंदर अगर मनुष्यता नहीं है तो आप एक पशु के समान हो तो मनुष्य को कैसा स्वभाव रहना चाहिए दूसरे के प्रति क्या स्वभाव रखना चाहिए तो यहीं सब इस कविता के माध्यम से मैतली सुर्ण गुप्त हमें बताना चाहते हैं तो चलिए देख लेते हैं क्या है कविता में और उसको लाइन वाइन डिसकस करते हैं आप लोगों की सुभधा के लिए हम यहाँ नीचे व्याख्या दी गई है आप उसे देख लेंगे तो चलिए परते हैं पहवी पंक्ति है विचार लोग की मर्त्य हो नमृत्य से डरो कभी मरो परंतु यो मरो की याद जो करे सभी होई नई यो सुमृत्य तो वर्था मरे वर्था जिये मरा नहीं वही की जो जियान आप के लिए वही पसुप्रब्रति है कि आप आप ही चरे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मड़े तो इस पंक्ति के माध्यम से रचनाकार क्या कहने का प्यास कर रहे हैं विचार लो की मर्त्य हो न मर्त्य से डरो कभी यानि कि ये विचार लो ये अपने मन में ठान लो समझ लो कि इंसान क्या है वो मृत्य है यानि कि दिनाश होना ही है तो वही बताया गया मरत्य है यानि कि वहां मरन सील है, इंसान क्या है, मरन सील है, तो एक ना एक दिन हमें क्या होना पड़ेगा, मरना पड़ेगा, तो वहीं बोल रहा है, विचार लोग की मरत्य होना, मरत्यों से डरो कभी, मरो परंतु यो मरो की याद जो करो सभी, लेकिन एक दिन अगर मरना ही है, तो क क्यों ना जिन्दगी में कुछ ऐसा करे जो मरने के उपरांत भी हमें सभी लोग क्या करें याद रखे आप ऐसा कुछ करो जो आपको याद रखा जाए जैसे कि आज अगर आप देख लोगे तो बहुत सब्सक्राइब कि एपी जय अबदुलकलाम उन्हें सभी लोग याद करते हैं क्यूंकि उन्होंने देश को कुछ दिया विवेकानन को आप देखोगे उन्होंने देश के लिए कुछ किया तो ऐसा कर्म कुछ करो कि पूरा विश्व आपको हमेशा याद रखे अगली पंक्ति में कहा जा रहा है अगर आपकी अर्थ नहीं है तो यानि कि बेकार है तो इसलिए आपके मिर्थ्य भी हो तो कुछ उसमें क्या होना चाहिए कुछ देशित की भावना होनी चाहिए आप ऐसे मरो तो मिर्थ्य मरो मरा नहीं वही कि जो जियान आपके लिए वे व्यक्ति नहीं मरा जो जियान आपके लिए जो आपके लिए नहीं जिया आपके लिए यानि कि अपने लिए अपने लिए नहीं दूसरों के लिए जिया है वही क्या है? वही मनुष्य है वही पसू प्रवर्टी है कि आप आप ही चरे और जो सिर्फ अपने लिए ही जिया है वो क्या है पसू प्रवर्टी यानि कि पसू के समान है वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे और जो मनुष्य दूसरों के लिए जीता है वही क्या है वही मनुष् के माध्यम से रचनकार कहने का प्रियास कर रहे हैं फिर अगली पंती में चलते हैं तो अगली पंती में कहा गया है उसी उदार की वथा उसी उदार की कथा सरस्वती वखानती उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती उसी उदार की सदा सजीव किर्ति कूजती तथा उसी उदार को समस्ति शिष्टित पूजती अखंड आत्म भाव जो असिम बिश्व में भरे वही मनुश्य है कि जो मनुश्य के लिए मरे को कहा जा रहा है उसी उदार की कथा तक यानि कि कहानी उसी उदार की कथा शरस्वती बखानती यानि कि जो उदार सीलता है आप किसी के लिए कुछ अच्छा करो सरस्वति किये गए कर्मों का कहने का अर्थ हिया है कि सरस्वति किसी तरह से उन्होंने देश के लिए आम जनता के लिए आम जनों के लिए दीन के लिए किस तरह से उन्होंने अच्छे कर्म किए जिसके कारण उस जो सरस्वती है यानि कि जो पूस्तके हैं उसके बखान कर रही है बखान मतलब उसकी कहानी गाथा सुना रही है आप अच्छे करम करोगे, तो लोग आपको क्या करेंगे, सालों साल तक, सद्यों तक आपका नाम लेते रहेंगे जुक्य होँ उसी उधार से धरा कृतार्त भाव मानती, धरा मतलब पृत्वी, कृतार्त मतलब यानि की पृरा उधार हो करके हमेशा मतलब आपने उसके लिए कुछ किये तो वो आपको याद करेगा तो आप जिस तरह से लोगों के भाले के लिए कुछ करेंगे तो वही कृतार्थ भाव से लोग भी आपको क्या करेगा हमेशा पुरा धर्ती आपको मानती रहेगी हमेशा सद्यों सद्यों तक क्या करेगी आपको याद करती रहेगी तो कहने का प्रयास कर रहा है उसी उधार की सदा सजीव किर्टी कूंजती अगर आप उधार हो किसी के लिए आप अच्छे कर्म किये तो सदा सजीव यानि कि हमेशा सजीव मतलब वैसा चीज जो मृत्यों इसकी ना होता हो यानि कि त्रजीव किर्टी यानि कि असल में जो है आपकी किर्टी जो है वह गुँझती आपकी शवरिय गाताए जो है हमेशा गुचती रहेगी चारों तरस पिर बोल रहा है तथा उसी उधार को समस्त्र सिष्टी पूझती और आपका गुणवान तो करेगी और आपका पूझन भी करेगी यानि कि आज सभी राम को पूझते हैं कि उन्होंने रावन का बद किया था श्रिष्टी का उधार किया था उसी वज़े से फिर कह रहा है अखंद भाव अखंद आत्म भाव जो असीम विश्व में भरे अखंद मतलब अखंदता जो अखंदता की बात करता है जो एकता की भावना अपने मन में रखते हैं वही उसके जो भावना है वो असीम विश्व में भरे और विश्व में भर देते हैं वैसे मनुष्य जो है वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे आखिर में उन्हीं लोगों का गुनगान होता है जो मनुष्य के लिए मरते हैं अगली पंती में अगली पंती में कहा गया है चुधार्त रंति देव ने दिया करस्त थाल भी तथा दजीची ने दिया प्रास्त अस्थी जाल भी उसी नर्चितिस ने स्वयमास दान भी किया सहर्श वीर करण ने शरीर चर्म भी दिया अनित्य देह के लिए अनादी जीव क्या डरे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मड़े यहां पर कहा गया है चुदार्त रंती देव ने दिया करस्त थाल भी तो यहां चुदार्त का मतलब हो गया जो भूख से व्याकुल हूँ और रंती देव एक जो राजा थे उसके बारे में यहां पर बताया गया करस्त थाल यानि कि थाल भरा हुआ भरा हुआ थाल जो है उ जब वो खाने के लिए बैठे तो एक भूख से व्यक्ति वहां आते हैं तो खाने के वक्त ही अगर पहुँच गये तो रंतिदेव ने क्या क्या वो खुद भूखे थे लेकिन अपना थाल क्या किये भड़ी थाल उस व्यक्ति को सौंप दिये तो यहां कुछ उदाहरन दिया जा रहा है अपको पेस किया जा रहा है पुरानों से उठा करके कि देखिए कैसे मनुश्य ने लोगों की भालाई की थी अपने खुद का भालाई और मतलब खुद की जो दूसरे की भालाई के लिए है ना तो फिर कह रहे हैं दीची ने दिया अस्तर जालवी यानि कि द्यादी वो रिशी थे इनके पास इंद्र आये अपने जो कहानी बताये कि कैसे धानवो से उनका क्या हो गया है दानवे उसमें लराई हो गयी है तो उनको छीत जीत के लिए एक उजार की जरति वजर की जरतिव धृक्त healthy जाल से ही मतलब हड़ियो कुह रहीं उन्हों से ही वो बज़न बनाया जा सकता था है तो जब उन्होंने दधीची से अपनी व्यता बताई तब दधीची sandyने क्या कि अपना अस्थि जा लियानि कि उनकी जो अस्थिआं हडी वो उन्हें दान किया और इतना बड़ा त्याग किया अपना शरीर का त्याग करके अपना अस्थी दान करना बहुत बढ़ा त्याग होता है। फिर आगे उधारन देते हुए बोल रहे हैं, उसी नर छिटिस ने स्वय मास दान भी किया। उसी नर एक राजा थे। उसने क्या किया। कबूतर के जान बचाने के लिए अपना मास जो है कबूतर के बराबर दान कर दिया पिर आगे कह रहा है सहर्स वीरकर्ण ने शरीर चर्म भी दिया यानि कि कर्ण को तो ऐसे ही महान दानी कहा जाता है तो जब उन से महावारत के युद्ध जब हो रहा था उसके उपरां इंद कुंडल और कवच्छ दान में मांग लिये तो कर्ण यह जानते हुए भी कि अगर वे दान कर देंगे अपना कर्ण जो है कुंडल और कवच्छ दान कर देंगे तो जीतना उनके लिए मुश्किल हो जाएगा उनकी मिर्ट्यू भी हो सकती है लेकिन इन सभी चीजों को तोड करके उन्होंने क्या किया अपना डान की जो उन्हों कि यूंकी जो प्रबृति थी अनादी जीव क्या डरे यानि कि अनिट्य देह यानि कि जो शरीर है वह क्या अनिट्य है यानि कि हमेशा रहने वाला नहीं है अनादी जीव क्या डरे अनादी जीव कहा गया है आत्मा को अनादी जीव से आत्मा का यहां पर मतलब है कि यह जो आत्मा है अनिट्य देह से क्या हम लोग क्या करते हैं डर जाते हैं कि मुर्टिय हो जाएगी पर इन सभी चीज़ों रचना कार बोल रहीं है जीव यह जो सरीर है नित्य है आने वाला है नहीं तो हमारा फमा है यह सरीर के मरने से न कुछ ऐसा करें जो क्या करें मनुष्य हमें याद रखें संसार हमें याद रखें वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे अथा यहां पर कह रहे हैं प्रचनाकार की मनुष्य तो वही है जो मनुष्य के लिए मरते हैं मनुष्य के लिए कुछ करते हैं अगली पंथी में लग देख लेते हैं अगली पंथी में कहा गया है सहानु भूती चाहिए महा विभूती है यही वसी कृता सदेव है बनी हुई स्वैम मही गृद्ध वाद बुद्ध का दया परवा हमे भा विनित लोक वर्ग क्याना सामने जुका रहा अहां वही उदार है परवपकार जो करे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे तो कहा गया है सहानु भूती चाहिए तो इस पंथी में आपको देखने को मिल जाएगा मैथली सरन गोप्त सहानु भूती उपकार और करुना की भावना का बर्नन कर रहे हैं पहर हैं सहानु भूती चाहिए यानि कि एक इंसान के अंदर क्या होना चाहिए सहानुभूती होना चाहिए महा विभूती है यही जिसके अंदर सहानुभूती है उसके लिए वही महा विभूती है महा विभूती कहने का मतलब क्या उसके अंदर वही उसका उपहार है उससे बड़ा उपहार उसको और क्या च उसके वसिक्रिप में रहेंगे कि सदेब उसको क्या करेंगे हमेशा तर trail of रसों तक उन्हें याद करते रहेंगे आज बहुत सरे महा प्रुश्ष ऐसे हैं उनको याद किया जाता है क्यूंकि कर्मों के लिए भी के एन विरुदलबाद बुद्ध का उदाहरन देते हो यहां कह रहे हैं बुरुद्ध बुद्ध का दया प्रवाह में बहा विनित लोक वर्ग क्या ना सामने जुका रहा बुरुद्ध याने की जो समाज में फैली हुई बुराईयां थी उसको समाज में फैली हुई जो पीछे की जो प्रबृतिया कि उसको क्या किए पुष्ण ने नकार दिए और आगे बढ़े और लोगों के हित के लिए सभी चीज़ें पुरानी मानियता हैं थी प्याग दिए और आगे बढ़े लोगों के भले के लिए काम किये उन्होंने तो आज पुरा विश्व उनको क्या करते हैं जानते हैं और उनका गुंगान करते हैं विनित वर्ग विनित लोक वर्ग क्या न सामने जुका रहा आज भी सभी लोग क्या करते हैं उनके पूजा करते हैं, फिर अगली पंती में कहा गया है, अहां, वही उदार है, परोपकार जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे, वही उदार, अहां, वही उदार है, परोपकार जो करे, यानि कि जो परोपकार करते हैं, वही क्या है, समाज के हित्व की भा करें और दया दिखाएं तो आप ही मनुश्य हैं इंसान हैं आप ही के अंदर इंसानियत हैं यह प्रियास कहा गया है अगले पंक्ति में कहा गया है रहो न भूल के कभी मदांध तुछ वित में सनाथ जान आपको करो न गर्व चित में अनाथ कौन है यहां तिरलोक नाथ साथ हैं दयालु दीन बंधु के वरे विसाल हाथ हैं अतीव भाग्यहीन है अधिर भाव जो करे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे अर्थात इस पंक्ति में इस पंक्ति के माध्यम से रचनाकार जो है जो घमंड में ब्यक्ति पड़े रहते हैं या जिसके अंदर द्वेस की भावना रहती है और या किसी के लिए जान नहीं रहना चाहिए बोल रह रहा है कि मधान बहुत में अन्धे मध में हो जाना यानि कि अपके पास अगर है अगर धन दव्त है तो आपको कभी नहीं बोलना चाहिए कि ए कि पर कभी घंद्ध करो कि सन अथ हो तुमारे पास सब कुछ है कि इस पर कभी घंद्ध करो अना तक रहा है यहा तो उसके कोट में आप में कहा गया है कि आप जो इतना घमंड कर रहे हो तो आप क्या समझते हो अनाथ कौन है यहां तिरलोकनाथ साथ है तिरलोकनाथ यानिकी इश्वर जो अनाथ है कहा गया है अनाथ के कौन होते हैं तिरलोकनाथ होते हैं कि उसका कोई नहीं होता उसका भगवान होते हैं तो यह वारेज़ों नंप mosquitoes रहे हो तो ये धन्द उलत तो तुछ है दयालो दीनवंदु के बड़े विशाल हाथ है और जो तिरलोकनाथ है इश्वर है उसके बड़े विशाल हाथ है यानि कि वे बहुत क्या है परमात्मा जो है वो बहुत ही उदार है सब को समेट लेते हैं अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे अतीव भाग्यहीन है वैसे मनुष्य जो है वो भाग्यहीन है जो अधीर भाव रखते हैं यानि कि दूसरे के लिए क्या रखते हैं उपेक्छा करते हैं दूसरे के लिए अपने मन में गमंड रखते हैं तो ऐसे व्यक्ति जो है वह बहुत ही भाग्य हीन है भाग्य से हीन है मनुश्री तो वह है जो सिर्फ इसके लिए दूसरों के लिए जिये या मरे अगली पंक्ती में कहा गया है अनन्त अंत्रिक्ष में अनन्त देब हैं खड़े समक्ष ही स्वभाहु जो बढ़ा रहे वड़े बढ़े परस्पर प्रावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी अभी अम्रत्य अंक में अपंग हो चड़ो सभी रहो नयों की एक से नकाम और कासरे वही मनुश्य है कि जो मनुश्य के लिए मरे अर्थात इस पंक्ती के माध्यम से जो रचनाकार है वो बताने का प्रियास कर रहा है कि मिर्त्यू के उपरान आप जब जाओगे इश्वर के समक्ष तो आपका क्या किया जाएगा स्वागत कि जाएगा किनके द्वारा देव देवताओं के द्वारा वे खरे होकर आपका स्वागत करेंगे कि आपने कुछ अच्छा कर्म करके इस प्रित्वी पर से गए हो समक्ष ही स्वाभा हो जो बढ़ा रहे बड़े बड़े जो दूसरों के लिए अच्छे अच्छे कर्म ये हैं परस प्रावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी तो रचनाकार कहने का कह रहे हैं कि परस प्रावलंब एक दूसरे का सहयोग से आगे बढ़ना चाहिए कोई किसी पीछे ना चोट छाए आपसे आग अगर रिस लगा रहे हो तो ऐसे रिस मत लगा कि आपके अपने पीछे चोट जाए तो फिर कह रहे हैं अभी अमरत्य अंक में अपंग हो चड़ो सभी रहो न यो कि एक से न काम और का सरे वही मनुश्य है कि जो मनुश्य के लिए मड़े तो आप ऐसा कर्म करो कि एक दूसरे का काम जैसे कि अगर मान लो कि एक दूसरे के बिना कोई काम ना हो यानि कि आप किसी के सहयोग करो कोई आपका भी सहयोग करे तो एक दूसरे के सहयोग से ही आगे बढ़ते चलो तो एक दुसरे के सहीयोग की भावना अगर आपके अंदर है तो आप भी आगे बढ़ोगे और मनुश्य तो वही है जो मनुश्य के लिए जीते आप मरते हैं पिर अगली पंक्ति में कहा गया है मनुश्य मात्रबंदु है वही बराबिवेक है पुरान पुरुष स्वयम भू पिता प्रसिद एक है प्लानु सार कर्म के अश्य वाहिय भेद है प्रंतु अंतरेक्य में प्रान भूत भेद है अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यता हरे वही मनुश्य है कि जो मनुश्य के लिए मरे तो इस पंक्ति के माध्यम से रचनाकार पुरे संसार को एक ईश्वर की संतान बताने का प्रियास कर रहे है तो रचनाकार कह रहे है कि मनुश्य मात्र बंधु है यानि कि जो मनुश्य है वो सभी क्या है बंधु यानि कि एक दुसरे के भाई है यहीं वरा बिवेख है और यही सबसे क्या ज्यान की बाते हैं कि अगर आप एक दूसरे को भाई मानते हो, बंधु मानते हो तो यह सबसे वरा बिवेख है पुरान पुरुष पहिम भुपिता प्रसिद एक है और आपके पुरानों में कहा गया है कि जो इश्वर है वो एक है सभी के जो पुरान पुरुष है वो सभी एक है कहा भी गया है कि सबका मालिक एक फिर कह रहा है फ्लानुसार कर्म के यानि कि फल के अनुसार और कर्म के अनुसार वाहिय भेद अलग हो सकते हैं इसी के देखो इंसान इंसान में भेद भाव हो सकता है आप लेकिन अंत्र येक में प्रान भूत वेद एक हैं और जैसे कि आप देखोगे कि बहुत सारे धर्म है कोई हिंदू है सीख है इशाई है सब अलग-अलग धर्म के अलग-अलग अपने अपने मत हो सकते हैं लेकिन अंत्रयक में अंत्रयक्य में प्रान-भूत-वेद है यानि कि जो अपके अंतरात्मा है वो सभी के अंदर क्या है एक ही है अंतर है कि यानर्थ कहा गया है कि जो एक दूसरे के सयोगी है वही एक दूसरे का सयोग ना करें तो ये तो अनर्थ है, बेकार की बाते है, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे, तो मनुष्य तो वही है जो एक दूसरे का सहयोग करे, मनुष्य की पडिभासा ही यही है, हमें क्या करना चाहिए, एक दूसरे का सहयोग करके आगे बढ़ते रहना चाहिए, जीवन का सबसे बड़ा अर्थ यही है अगले पंक्ति देखते हैं और यहां अंतिम पंक्ति है तो इस पंक्ति के माध्यम से क्या करना कहना चाह रहे हैं रचनाकार वो देख लेते हैं चलो अभिष्ट मार्ग में सार्स खेलते हुए विपत्ति विद्न जो पड़े उन्हें धकेलते हुए घटे न हेल मेल हो बढ़े न भिन्यता कभी अतर्क एक पंथ के सतर्ग पंथ हो सभी तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे तो इस मंध्यम से चलो अभिष्ट मार्ग में यानि कि हमें उस मार्ग पर चलना चाहिए करो, बिपति विद्न जो पड़े उन्हें धकेलते हुए और रास्ते में चलते हुए, आपको जो भी परिषान्या आए, उन्हें धकेलते हुए, उन्हें क्या करो, आप शमाधान करते हुए हस्ते खेलते आगे बढ़ते रहो उसे स्टाइड करते हुए विपतियों को फिर कह रहे हैं घटे न हेल मेल हो यानि कि किसी से भी हेल मेल ना घटे यानि कि मेल मिलाप हमेशा बनाये रखो बढ़े न भिनता कभी एक दूसरे से कभी भी भिन नहीं होना चाहिए कभी से मन मुटाव नहीं आना चाहिए अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी अतर्क एक पंथ के एक पंथ अलग-अलग हो सकता लेकिन सतर्क पंथ एक हो यानि कि सतर्कता का जो पंथ है वो सभी को क्या होना चाहिए, एक ही पंठ पर, एक ही रास्ते पर, मनुश्यता के रास्ते पर सभी को चलना चाहिए तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ चले, तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे, वही मनुश्य है कि मनुश्य के लिए मरे अगर हम साथ मिलकर, सभी को एक दूसरे का सहयोग करके, अगर आगे बढ़ते जाते हैं, तो हमारा जीवन जो है, क्या हो जाएगा, सार्तक हो जाएगा, कभी भी हमें एक दूसरे क्या करना चाहिए, कभी किसी से भिन्नता नहीं रखना चाहिए, अगर भिन्नता मन में आ गई तो हम एक दूसरे का सहयोग नहीं कर पाएंगे तो इस पंक्ति के माध्यम से यही रचनाकार बताने का प्रयास कर रहे हैं तो आय होप आपको यह पंक्ति अच्छे से समझ में आई होगी और पुरी कविता का जो भावार्त है आपको दिया हुआ है नीचे आप देख लेंगे और यहां कुछ जो है सब्धार्थ दिया हुआ है आप उसको देख लेंगे जैसे मरती यानि के मरंशील भृता यानि कि यहां पर सभीक की जो लिख देगी गई है आप लोग अच्छे से एक बार देख लेंगे दो स्लाइड में है पर तीन सलाइड झाल झाल झाल